गुण ही नारी का सच्चा आभूशन है शीलवान होना किसी भी अलंकार से बढ़कर है श्रंगारिक्ता को बढ़ाने वाले गहने छोड़कर पवित्रता की अभिव्रधी में समर्थ आभूशनों को अपनाने की आवशकता है क्योंकि नारी श्रंगारिता नहीं पवित्रता है पंडे श्री रामशर्मा आचारे, पुस्तक का नाम आधुनिक्ता की दोड में नारी आदर्शों से ना गिरे पुस्तक परिचे, पै अपने कॉलेज समय में मैंने बहुत सी लड़कियों को धूम्रपान करते, अभद्र वस्त्र पहनते, बाहरी सुन्दर्ता की होड में फैशन परस्ती करते और आदर्श हीन जीवन जीते देखा था यह सब आधुनिक्ता का परिचायक समझा जाता है, पर एक प्रश्म मेरे मन में हमेशा उठता था कि क्या आधुनिक्ता हमें आदर्शों से गिरना सिखाती है, या विवेक पूर्ण नीती अपना कर सम्मान पूर्वक, समाज में शांती पूर्ण व्यवस्ता बनाई रखना भारतिय समाज बहुत तेजी से बदल रहा है, और साथ में परिवारा को सुरूप भी बदलता जा रहा है, नारी परिवार की मुख्य बिंदू होती है, आधुनिक्ता के इस परिवेश में नारियां कुरीतियों को तोड़ कर कई क्षेत्रों में सामने आ रही हैं, परंतु विडंबना यहा है कि जिस प्रकार से आधुनिक्ता की दोड़ में नारियां अपने आपको बदल रही हैं, क्या उससे भारतिय समाज एकत्रित रहे पाएगा, उस तक से जुड़े कुछ प्रश्न, क्या प्रगतिशील महिलाओं को अपने उन दायत्यों को छोड़ देना च चाहिए जो वे ही समभाल सकती हैं, एक परिवार में किस प्रकार की व्यवस्था होनी चाहिए जिस से एक साजी व्यवस्था बन सके, नारी में प्रति इस परधा की भावना कहीं अहित करतों नहीं होती जा रही है, इन प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए आपके समक्ष प्रस्तुत है, एक लगू पुस्तक जो हमारे समक्ष आधुनिक्ता का सही अर्थ प्रस्तुत करती है, और बताती है कि नारी को अपनी गरिमा का ध्यान रखते हुए परिवार तथा राष्ट्र के हित में कारी करना चाहिए, पुस्तक के कुछ अंश, पहला नारीयों का एक प्रत्यक वर्ग ऐसा है जो परंपराओं को आप्त वचन मानकर अविवेक पूर्ण होते हुए भी उन्हें किसी कीमत पर छोड़ने को तयार नहीं है, शिक्षित नारीयों में दूसरा वर्ग है उन नारीयों का जिनके मन में प्रत्यक परंपरा रीती रिवाज के प्रती व द्रोह है वह विवेक योक्त अथ्वा आविवेक पूर्ण किसी भी पुराने प्रचलन को अपनाने को तयार नहीं है, दूसरा फिल्म विग्यापन पत्र पत्रिकाओं साहित्ति और वैचारिक गोष्ठियों में आधुनेक नारी का जो चित्र बनता है प्रतिपादित किया जाता है उसमें नारी के कमनिय रूप को ही अधिक मुखरता मिलती है इससे यह जरा भी नहीं लगता कि नारी स्वतंत्र हो रही है तीसरा परिवार के सदस्यों के बीच अपने पन का विशेश अनभव होना परिवार के टिकावपन का सर्वशेष्ठ गुण है जब अपनों में अपने पन का भाव समाप्त हो जाता है तभी आपसी प्रेम के टुकड़े होने लगते हैं चौथा जहां नारी फैशन परस्त भड़कीली और निरलज्ज होती दिखाई पड़े महावर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए उसे इंदोश नहीं दिया जा सकता यह उ उसके भोलेपन का शोशन है पांचवा व्यक्तित्व का अर्थ होता है कि जो कुछ आप हैं उसकी जलक आपके संपर्क में आने वाले को मिल जाए इसका शरीर प्रदर्शन से कोई संबंद नहीं है जो कुछ हमारे भीतर है उसका आभास संपर्क में आने वाले को होना ही चा नम्रता, शिष्टाचार, शालीनता, सौमिता आधी परियाप्त हैं